फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोगों की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा। आज हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास टेंथ का डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स का जो है chapter number four, gender, religion and caste. इस क्लास में हम लोग देखेंगे कास्ट एंड पॉलिटिक्स, ठीक है। इससे पहले हमने रिलीजन देखा था और कम्युनलिज्म देखा था। अब हम देखेंगे कास्ट और पॉलिटिक्स का क्या रिलेशन होता है, ठीक है। तो हमने इससे पहले दो इंस्टेंसेस देखे, क्या एक था जेंडर था, ठीक है, और दूसरा जो है रिलीजन था। ये दो इंस्टेंसेस हमने देखा, जेंडर एंड रिलीजन। एक तो जो है पॉजिटिव है ये, जिसमें फीमेल्स का पार्टिसिपेशन जो है पॉलिटिक्स वगैरह में होगा, तो इनका अपलिफ्टमेंट होगा, ये this is the positive. Religious जो कम्युनलिज्म है on the basis of religion, ये जो है पॉलिटिक्स के लिए निगेटिव है और हमारे कंट्री के लिए, ठीक है। अब हम कास्ट के बारे में देखेंगे, ठीक है। कास्ट जो है ये positive and negative both aspects में ये काम करता है, ठीक है। अभी हम इसको समझेंगे। तो जैसा कि हमने देखा था, रिलीजन जो है caste division is a special to India, मतलब कि जेंडर की अनलाइक जेंडर एंड रिलीजन जो है caste is special to India है। मतलब कि कास्टिज्म जो है हमारे इंडिया में बहुत पहले से ही चला रहा है। कैसे चला रहा है? और ये जो है ये भी सोशल इनइक्वालिटीज़ को, ये सोशल इनइक्वालिटीज़ इसमें भी होता है। On the basis of caste जो है हम लोग जो है डिस्क्रिमिनेशन देख चुके हैं पहले, या still it is present, but पहले से अभी बहुत कम हो गया है, ठीक है। तो caste system is an extreme form of this. What makes it different from other societies is that in this system hereditary occupational division. इसमें जो एक ग्रुप के लोग जो भी ऑक्यूपेशन, जो पेशा करते थे, वो जो है एक वंश से दूसरे वंश में जो है ऐसे चलता जाता था। जैसे उनका जो है ये हेरिडेटरी था, वंशागत था कि हमारे फादर फोर फादर यही काम करते थे तो हम भी जो है यही काम करेंगे। And was sanctioned by rituals. Member of the same caste group were suppose to form a social community. और एक ग्रुप जो है वो मिल करके एक सोशल कम्युनिटी फॉर्म कर लेता था, ठीक है। और ये लोग जो है एक कम्युनिटी को फॉर्म कर लेते थे। And married within the caste, अपने ही कास्ट में वो लोग शादी करते थे। And did not eat with members from other caste group, और जो है अदर कास्ट ग्रुप के मेंबर्स के साथ जो है ये लोग खाना वाना नहीं खाते थे। कहने का मतलब क्या है कि एक जो है आइसोलेशन जो है हो जाता था, मतलब कि एक अलग कम्युनिटी बना लिया, उसी में जो है अपना जो फोर फादर्स या जो भी काम होता था हेरिडेटरी जो है वो लोग करते थे, ठीक है, और दूसरे के साथ खाना वाना नहीं खाते थे। तो caste system was based on exclusion of and discrimination against the out caste group, जैसे कि आप लोग नाइन्थ में जो ये पढ़ पढ़ चुके हैं अनटचेबिलिटी। अनटचेबिलिटी जो है अस्पृश्यता, मतलब कि जिसमें छुआछूत से जो है डिस्क्रिमिनेशन जो है होता था। तो इसको जो है जब इतना सब ये प्रॉब्लम्स होने लगा सोसाइटी में, तो इसको दूर करने के लिए बहुत सारे सोशल रिफॉर्मर्स आए, जैसे कि ज्योतिबा फुले थे, गांधी जी थे, बी आर अंबेडकर थे, पेरियार रामास्वामी नायकर थे। इन्होंने जो है ऐसा एक सोसाइटी की कल्पना की, ठीक है, ऐसी सोसाइटी की इन्होंने कल्पना की, इमेजिन किया जिसमें सोशल इक्वालिटी हो। सोशल इक्वालिटी मीन्स what, जिसमें कि हर हर कास्ट के लोग, ठीक है, हर कास्ट या धर्म के लोग जो है इनको समान अधिकार दिया जाए, ठीक है, on the basis of caste जो है उनके साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन ना हो। तो इन लोगों ने, जो कि अभी हमने ज्योतिबा फुले थे, बी आर अंबेडकर, महात्मा गांधी, पेरियार, ये सब लोगों ने मिलजुल के काम किया। कुछ तो इनका काम आया और कुछ जो है इकोनॉमिक, सोशियो इकोनॉमिक चेंजेस हुए, ठीक है, कुछ तो इन लोगों ने जो रिफॉर्म स्टार्ट किया उससे हुआ, और कुछ जो है सोशियो इकोनॉमिक चेंज। सोशियो मतलब कुछ सोसाइटी जैसे जैसे लोगों में एजुकेशन होता गया उनको पता चला कि ये जो है चीज़ें जो है ठीक नहीं है, या इकोनॉमिक्स या इकोनॉमी में ग्रो हुआ, ठीक है, जैसे कि लोग काम धंधे के लिए बाहर निकलने लगे, तो अब जो है उनको जो है ये चिंता नहीं थी कि जैसे कि कौन किस कास्ट का है, उनको मेन जो है अपने ग्रोथ से मतलब था, ठीक है। जैसे जैसे जो है इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ, ग्रोथ हुआ, लिटरेसी हुआ, एजुकेशन हुआ, ठीक है, और जो है जो लैंडलॉर्ड्स जो थे, लैंडलॉर्ड्स उनकी जो है पोजीशन अब कम होने लगी, उनकी स्ट्रेंथ कम होने लगी, उनकी बातों को अब कम माना जाना लगा। तो जैसे जैसे एजुकेशन बढ़ा, ठीक है, लोगों में डेवलपमेंट की बातें आने लगी, लैंडलॉर्ड्स की पावर कम होने लगी, तो ये जो ओल्ड विचार्स थे वो धीरे धीरे कम होने लगे, ठीक है। तो इस तरह जो है धीरे धीरे जो है कास्ट जो है कि जो प्रचलन था वो धीरे धीरे कम होने लगा, ठीक है। अगर अर्बन एरियाज़ में आज के डेट में अगर हम चले जाते हैं तो उसमें देखते हैं कि आपके सामने कौन वॉक कर रहा है, इससे हमें मतलब नहीं है, या हमारे नेक्स्ट टेबल पे कौन जो है बंदा बैठ कर के खाना खा रहा है, वो किस कास्ट से है, उससे हमें लेना देना नहीं है। वाई? बिकॉज जो है वो भी साफ़ सुथरा कपड़ा पहना है, ठीक है, वो हमारी तरह जो है ह्यूमन बीइंग है, वो भी जो है काम करता है, ठीक है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम। तो जैसे जैसे लोगों में एजुकेशन बढ़ा, इन लोगों ने एजुकेशन बढ़ा तो ये कास्ट सिस्टम जो है थोड़ा-थोड़ा जो है ये कम होने लगा। लेकिन अभी भी हम जो है इसको जो है डिसअपियर्ड कम्प्लीटली हो गया है ऐसा हम नहीं बोल सकते। Still it is exist in some part of the country. ये अभी जैसे कि एक ही कास्ट में अभी आज के डेट में भी एक ही कास्ट में भी लोगों की शादियाँ होती हैं। अनटचेबिलिटी बहुत हद तक ख़त्म हो गया है इंस्टेंट लाभ बनाने के बावजूद, बनाने के बाद, लेकिन स्टिल it is persistence. अभी छिटपुट घटनाएं आप लोग न्यूज़ वगैरह में देखते होंगे कि आज भी जो है जो आर्थोडॉक्स हैं, जो कि गांव में जो है पुराने विचार वाले जो लोग अभी भी पड़े हुए हैं, वो जो है इसको अभी भी मानते हैं। बट धीरे-धीरे जो है ये चीज़ें जो है बहुत कम हो गई हैं, ठीक है। तो एजुकेशन, एजुकेशन जो है इसमें बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट रोल करता है। एंड जो है हमने देखा सोशियो इकोनॉमिक जो चेंजेस होते हैं इसमें जो है ये बहुत जो है इसमें, अ, बहुत अच्छा जो है काम किया, ठीक है। अब हम एजुकेशन के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। एजुकेशन पहले क्या था? पहले जो है एजुकेशन जो है अपर कास्ट को, एजुकेशन पहले जो है एजुकेशन में जो है मेनली अपर कास्ट के लोग जो है, अपर कास्ट के लोग जो है पढ़ाई में ज़्यादा जो है जाते थे, और जो है जो लोअर क्लास के लोग थे उनको बेयर्ड कर दिया गया था ताकि वो लोग पढ़ाई नहीं करने, करेंगे, they will do their job, जो भी उनका काम था जो है उस वो ही करेंगे। तो वो जो बेयर्ड थे मतलब कि उनको एजुकेशन नहीं मिला था। तो डेफिनेटली अगर जो है किसी को एजुकेशन नहीं मिला होगा तो जो है उसकी प्रेजेंस जो है जो अर्बन एरियाज़ में है, जो सरकारी विभाग में जितने भी लोग हैं उसका प्रेजेंस जो है कम होगा। तो इसीलिए जो है अपर कास्ट का जो है, आ, जो है मिडिल क्लास में जो है प्रेजेंस है जो सर्विस वगैरह में वो बहुत ज़्यादा है, और जो लोअर, लोअर कास्ट है उनका प्रेजेंस जो है अभी भी नौकरियों वगैरह में कम है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें, हमने ये देखा कि कास्ट सिस्टम को हमने समझा कि कास्ट जो है, अब आगे वाले क्लास में हम लोग ये देखेंगे कि कास्ट इन पॉलिटिक्स क्या है, ठीक है। तो इस क्लास में हम इतना ही कवर करेंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।